तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन के storage को खाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार होता है कि हमारे फ़ोन में कोई भी फ़ोटोज़, वीडियोज़ ऐप नहीं होते हैं, फिर भी हमारा storage फुल हो जाता है। तो वो किस लिए होता है और कहां से आप उसे खाली कर सकते हैं, सब कुछ बताएंगे इस video में, इसलिए video को last तक जरूर देखिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विक्की और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल tech run. तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए video को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, video में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये video हेल्पफुल लगती है तो प्लीज़ video को लाइक जरूर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आइए आते हैं video पर। तो जैसे ही मैं storage पे जाता हूँ, आप देख सकते हैं ऊपर में सिक्सटी फोर जी बी लिखा हुआ है, जिसमें से हमारा two point six one G B available है। तो आइए हम देखते हैं कि हमारा डाटा कहाँ पे यूज हो रहा है। ऐप्स एंड डाटा में हम देखेंगे कि बारह जी बी यूज हो रहा है, पिक्चर वीडियोज़ में अट्ठाईस जी बी, ऑडियो में वन पॉइंट सेवन जी बी और नीचे हम अदर फाइल्स में देखते हैं तो यहाँ पे seven point one two G B use कर रहा है। तो ऐप एंड डाटा तो हमें समझ में आता है, पिक्चर और वीडियो भी समझ में आता है, लेकिन ये अदर फाइल क्या है जिसमें हमारा सात जी बी यूज़ हो रहा है। और यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो ये ओपन भी नहीं होता है, जिससे हम देख सके कि कहाँ पे हमारा storage यूज हो रहा है। तो storage को खाली करने के लिए यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है storage एनालाइजर। आपको सिंपली प्ले स्टोर पे चले जाना है और यहाँ पे storage एनालाइजर सर्च कर लेना है। देखिए यही वाला वो एप्लीकेशन है, इसे आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। मेरा ऑलरेडी किया हुआ है, इसलिए मैं यहाँ से इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद ये आपसे कुछ परमिशन मांगेगा तो इसे अलाउ कर देना है। तो यहाँ से हमने सारा परमिशन दे दिया है। इसके बाद यहाँ से आपको स्लाइड करते हुए फाइल कैटेगरीज में चले जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सारा डाटा मिल जाएगा कि कहाँ पे कितना जीबी यूज हो रहा है। देखिए अदर्स में हमारा दो जीबी यूज़ कर रहा है, तो हम डायरेक्टली अदर्स में चले जाते हैं और यहाँ पे आपको एक एक करके इन सबको डिलीट कर देना है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ, अगर आपने फाइल मैनेजर के अंदर कोई भी हिडन फोल्डर बनाया है जिसमें आपने कुछ रखा हुआ है तो वो भी यहाँ से डिलीट हो जाता है, इसलिए आपको इन सभी को पढ़ते हुए डिलीट करना है। तो जो आपको समझ में आता है सिर्फ उसी को डिलीट करना है, नहीं तो आपका डाटा डिलीट हो सकता है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट ऑल पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। इसके बाद डाटाबेस फाइल्स के अंदर भी पाँच सौ साठ जी बी दिखा रहा है, यहाँ से भी आपको पढ़ते हुए एक एक करके डिलीट कर देना है। उसके बाद आर्काइव में भी हमारा कुछ पड़ा हुआ है तो इसको भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ऊपर वाला जो बच गया है ये एक मूवी है, तो इसको मैं यहाँ से नहीं डिलीट करता हूँ। तो दोस्तों कुछ भी डिलीट करने से पहले आपको उसका नाम ठीक से पढ़ लेना है और अगर वो फाइल यहाँ से ओपन होता है तो उसे ओपन कर लेना है, अगर नहीं होता है तो आप उसे डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने काफ़ी सारा फाइल्स को डिलीट कर दिया है। इसके बाद मैं storage में जाता हूँ और देखता हूँ कि हमारा कितना खाली हुआ है। तो आप देख सकते हैं पहले हमारा दो जी बी फ्री स्पेस दिखा रहा था, जो कि बढ़कर सात जी बी हो गया है, यानी कि पाँच जी बी का डाटा हमने डिलीट कर दिया है, जो कि कुछ काम का नहीं था, सिर्फ हमारा storage यूज कर रहा था। तो इस तरह से आप अपने अदर फाइल्स को डिलीट करके अपने storage को बढ़ा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये video जरूर हेल्पफुल रही होगी। मिलते हैं फिर किसी video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।